Hello दोस्तों, इस video के अंदर मैं आपको बताने वाला हूं इंस्टाग्राम reels के अंदर एक new update आया है। इस अपडेट का सभी लोगों को इंतजार था। अपडेट यह है कि अब आप इंस्टाग्राम reels के अंदर 60 सेकंड की video को बना करके अपलोड कर सकते हो। पहले जो ये था, इसकी जो लिमिट थी वो 15 सेकंड थी। जब ये reels फीचर्स आया था उसके बाद में इसको 30 सेकंड का कर दिया गया था, लेकिन अब आप इसको जो है 60 सेकंड की भी बना सकते हो। reels video अगर आप 60 सेकंड की बनाना चाहते हो तो ये अपडेट आ चुका है reels के अंदर। कैसे मिलेगा, कहां पर आपको ये देखने को मिलेगा, सारी चीज़ें इस video के अंदर मैं आपको बताऊंगा। video को स्किप करके नहीं देखना है, video को एंड तक देखना है। video स्टार्ट करने से पहले अपने भाई का नाम जान लीजिए। मेरा नाम है शाहिद और आप देख रहे हैं IG HELP YouTube channel. Channel पर नए हो तो भाई चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑल पर प्रेस कर लो ताकि आने वाली मेरी video की अपडेट आपको मिलती रहे। तो चलिए शुरू करते हैं। जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हो, अभी हम reels के फीचर्स के अंदर हैं और हम स्क्रॉल कर करके यहाँ पर video को देख रहे हैं। तो हमें क्या करना होगा, हमें कैमरे के ऑप्शन पर ऊपर में क्लिक करना है। कैमरे के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद में हमारे सामने जो है कैमरा ओपन हो जाएगा और इसकी जो लेंथ आप यहाँ पर देख रहे हो फिलहाल 15 सेकंड की है और यहाँ पर अगर हम इस पर टैप करेंगे लेंथ पर तो ये 30 सेकंड की हो जाएगी। उसके बाद में अगेन हम फिर से यहाँ पर टैप करेंगे तो ये 60 सेकंड की हो गई है। अब यहाँ पर हम 60 सेकंड का video भी बना सकते हैं। जैसे कि यहाँ पर मैं टैप कर रहा हूँ, 15 सेकंड हो गई, फिर से टैप करता हूँ तो फिर से 30 सेकंड हो गई और फिर से मैं यहाँ पर टैप करता हूँ तो ये 60 सेकंड की हो गई है, जो कि पहले ये अपडेट नहीं था। फिलहाल ये अपडेट आ चुका है इंस्टाग्राम reels के अंदर कि अब हम 60 सेकंड का reels video बना करके reels पर अपलोड कर सकते हैं। इस अपडेट का काफ़ी पर्सन को इंतज़ार था, बहुत ही ज़्यादा बेसब्री से। वो ये चाहते थे कि भाई हमारी जो video है वो एक मिनट का बने, 60 सेकंड का हम video यहाँ पर बनाएं। कुछ लोग जो है कुछ चीज़ें ऐसी बनाते हैं जो कि एक मिनट में वो कंप्लीट करते हैं, 30 सेकंड में नहीं हो पाती है। तो उन लोगों के लिए ये video बहुत ज़्यादा खास होने वाली है, ये अपडेट उन लोगों के लिए बहुत ज़्यादा खास होने वाला है। तो I hope कि आपको ये video अच्छी लगी। अगर आपको पसंद आए तो इसको लाइक करें, शेयर करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो मिलते हैं आपसे अगली video में।